हलो दोस्तो मुझे उमीद है कि आप सबी अच्छे होंगे दोस्तो अपनी जिंदकी में सफलता हर कोई पाना चाहता है लेकिन जादतर लोग सफलता पाने की तयारी नहीं करते और सफलता दिलाने वाले मोके को हाथ से गवा देते है अगर आप वाके में अपनी जिंदकी में सफलता पाना चाहते हैं तो आपको उस सफलता के लिए पहले से तयार होना होगा यही बात समझाने के लिए आपको मैं एक कहानी सुनाता हूँ किसी सहर में कुछ दूरी पर एक पती-पतनी रहते थे वो जंगे बिल्कुल सान थी जहां पर रहते थे आसपास वहाँ पर कोई एक दो लोगी नजर आते थे नहीं तो कोई भी नजर नहीं आता था तो एक दिन सुभई-सुभई उन दोनों ने देखा कि एक युवक हाथ में फावडा लिए अपनी साइकल से कहीं जा रहा था वह कुछ देर दिखाई दिया और फिर उनकी नजरों से गायब हो गया तो उन पती-पतनी ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि चलो कोई आ गया होगा पर अगले दिन फिर व्यक्ती वही व्यक्ती उदर से निकला तो वो व्यक्ती वहाँ से रोज गुजरने लगा तो जैसे उसके हाथ में एक फावडा रहता था और साइकल पर जाता था और थोड़ी दूर बाद वो गयाब हो जाता था तो जो पती-पतनी थे वो सुमसान इलाके में रहते थे और तो वो रोज उस आने वाले से मतलब परिसान होने लगे कि उन्होंने सोचा कि सायद ये कौन है बार-बार क्यों आ रहा है तो उन्होंने सोचा या फिर एक फैसला लिया कि हम इसका पीछा करेंगे तो अगले दिन जब वो व्यक्ती साइकल से गुजरा तो उन्होंने अपनी गाड़ी से पती-पत्नी ने उसका पीछा करना शुरू कर दिया तो उन्होंने देखा कि वो व्यक्ती एक पेड के पास रुका और उसने अपने साइकल वहीं पे खड़ी कर दी और फिर वो आगे बढ़ने लगा फावडा लेके तो थोड़ी देर बाद वो जमीन खोदने लगा तो जो पती-पत्नी थे उन्हें बड़ा जीब लगा तो उन्होंने पूरी हिमत जुटाई और उसके पास पहुँच गे और उससे कहा कि तुम इसने इतनी वीरान जगहे में काम क्यों कर रहे हो तो उस व्यक्ति ने कहा कि दो दिन बाज मुझे एक किसान के यहाँ पर जाना है और मुझे वहाँ पर जोब मिली है और मुझे उसके खेतों में काम करना है लेकिन मुझे खेतों में काम करने का अनभव नहीं है इसलिए मैंने सोचा कि मैं कुछ दिन पहले यहां आकर तयारी कर लेता हूँ कि खेत में किस तरीके से काम किया जाता है तो जो पती-पत्नी थे वो यह सुनकर काफी खुस हुए और उन्होंने उसे आसिरवात दिया कि तुम जरूर सफल होंगे तुम्हें जोब मिल जाएगी तो दोस्तो इस काहनी से मैं आपको यही समझाना चाहता हूँ कि किसी भी चीज में सफलता पानी के लिए तैयारी बहुत जरूरी है जिस सिंसेर्टी से वो यह खुद को खेतों में काम करने के लिए तैयार कर रहा था कुछ उसी तरह भी आपको भी अपनी चेतर में सफलता प्राप्त करने के लिए खुद को तैयार करना होगा, खुद पर काम करना होगा, खुद की स्किल्स पर काम करना होगा खुद की qualities पे काम करना होगा और आप किस field में जा रहे हैं आपको ये पता लगा कर उस पे पहले थोड़ा सा work करना होगा तभी आप उस field में success हो पाऊंगे अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आप success नहीं हो पाएंगे तो दोस्तो मुझे अमीद है कि आपको ये story अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो यसे like जरूर कीजेगा और अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो किसे और के काम भी है तो आप इसे share भी कर सकते हैं और आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट के थरू मुझे बताना बिल्कुल मत भूलेगा Thank you